नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त लक्ष्मण और आपके अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे कपास की फसल की। कपास एक आर्थिक महत्व की रेशे वाली फसल है, जिसको किसान कैश क्रॉप भी कह सकते हैं, क्योंकि इसको बेचकर तुरंत आमदनी प्राप्त की जा सकती है। लेकिन कपास में वर्तमान समय में एक बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें उसकी फ्लावरिंग जो फूल आ रहे हैं वो लगातार पौधों से गिर रहे हैं और अभी वर्तमान समय में किसानों के लिए ये एक बहुत बड़ी समस्या हो रही है। जैसे कि आप देख सकते हो, आज हम एक किसान के खेत में पहुँचे हैं, जहाँ पर हमें बहुत सारे फूल गिरे हुए दिखाई दिए। इतने ज़्यादा फूल गिरने से रोकने के लिए हमें कुछ उपाय करने चाहिए, नहीं तो ये फूल गिर जाने से हमारे पौधे पर टिंडे की मात्रा कम लगती है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये से फूल लगभग हर पौधे से गिर रहे हैं, जिसको देखकर हमें इसका समाधान उचित समय पर कर लेना चाहिए, नहीं तो हमारी इससे सीधा सीधा पैदावार जो निकलनी चाहिए उपज, उससे बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। तो इसके लिए हम एक दवाई का स्प्रे करेंगे। दवाई का स्प्रे करने से पहले फूलों की जो कली बनने से लेकर टिंडे की परिपक्वता अवस्था के बीच बहुत अधिक कलियाँ और टिंडे गिरना कपास की फसल के लिए एक आम समस्या होती है। इसी समस्या के समाधान के लिए कभी कभी टिंडे भी गिर जाते हैं, फूल भी गिर जाते हैं। इन समस्या के समाधान के रोकथाम के लिए हमें समय रहते प्रयास कर लेना चाहिए, जिससे हमारी पैदावार में कमी नहीं होती है। इसके लिए हम दवाई जिसे प्लानोफिक्स के नाम से जाना जाता है, प्लानोफिक्स को एन ए ए एक तरह का नेप्थलीन एसिटिक एसिड रासायनिक नाम होता है, उस प्लानोफिक्स मार्केट नेम है इसका, जिसको हम कपास में वृद्धि हार्मोन का उपयोग किया जाता है। प्लानोफिक्स की मात्रा दो एम एल को पाँच लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव करना चाहिए और इसमें प्लानोफिक्स की मात्रा अगर एक हेक्टेयर की बात करें तो एक हेक्टेयर कपास की फसल को पूर्ण विकसित टिंडे एक साथ खिलाने के लिए, जब हमारे टिंडे छोटे होते हैं तो इसका स्प्रे करने से एक तो फ्लोरिंग फ्लोरिंग जो होती है वो गिरना बंद हो जाती है। दूसरी समस्या जो टिंडे समय पर एक साथ खिल जाते हैं, जिससे हमें जल्दी से जल्दी मैच्योर हो जाते हैं कपास के पौधे और जल्दी खेत खाली हो जाता है। इसके लिए हमें एक हेक्टेयर की बात करें तो 200 ग्राम ड्रॉप को 600 लीटर पानी में घोल कर प्रति हेक्टेयर की दर से स्प्रे करना चाहिए और 15 दिन के अंदर जब स्प्रे करते हैं तो 15 दिन के अंदर हमारे सभी टिंडे विकसित होकर फूल फूल से कपास निकल जाता है। तो इस तरह से प्लानोफिक्स का स्प्रे करना चाहिए। धन्यवाद।